देश की आजादी के बाद आज भी देश की जनता अपनी मूल भूत सुविधाओं के लिए चूज रही है किसान आज भी आत्म हत्या कर रहे हैं जिससे हर्याना भी अचूदा नहीं है 1966 में बना राज्य हर्याना क्रिशी परधान राज्य है लेकिन यहां किसी नेता ने किसानों की जरुरतों पार्थ्यान नहीं दिया सिर्फ एक शक्स को छोड़ कर जिसका नाम नरेश यादव है नरेश यादव जी को लोग जुझारू, करमठ और खुद के बीच का नेता मानते हैं एक ऐसा चेहरा जिसको देखते ही किसानों और गरीबों के दुखी चेहरों पर मुस्कान आ जाती है राजनिती को समाच सेवा का एक जरिया मानने वाले नरेश यादव एक बार जल योधा से निर्दलिय विधायक भी रह चुके हैं निर्दलिय विधायक होने के बावजूद यादव जी ने विधान सभा में अपने हलके के लिए पूरी आवाज उठाई उसी आवाज की बूंच का नतीजा था कि हर्याना विधान सभा में स्पेशल इकनॉमिक जोन S.Y.L. नहर निर्मान सूखा राहत और पानी का मुद्दा जोर शोर से उठाया गया नरेश जी की आवाज इतने में ही नहीं रुकी उन्होंने हर्याना में शिक्षा के लिए भी आवाज उठाई और महिंद्र गड़ में विश्व विद्यालिय और सैनिक स्कूल बनवाया साथ ही सुजापूर में ओद्योगिक प्रशिक्षन संस्थान की स्थाफना करवाई अगर आप जाते हैं कि आपके आवाज मणूत हो आपके आवाज सरकार तक पहुनचे और आपकी मांगे पूरी हो तो आप एक ऐसे शक्स को वोड़ दे रहे हैं एक ऐसे इंसन को वोड़ दे रहे हैं जो आपकी तरब से लाई लड़ सकता है जो आपके आलाज सरकार तक पहुंचा सकता है नरेश जी के सिर्फ पांच साल के कारेकाल में उनके हलके की सड़कों की हालत भी सुधरी शेकपूरा, धरस, लहरोदा, बजार और भीलवारा जैसी कई जगों पर मिडल स्कूलों की नीम रखवाई उन्होंने अपने कारेकाल में बिजली के लिए भी संघर्श किया और अपने हलके में बिजली विवस्ता दुरुस्त करवाई नरेश जी दौरा करवाई गए विकास कारे ना सिर्फ शेहर में बलकि गाउं में भी नजर आते हैं गाउं में चुपालों की मरमत के साथ साथ ने चुपालें भी बनवाई